दुनिया भर में बढ़ रहे कोरोना के मामलों के बीच केंद्र सरकार ने भारत बायोटेक की नेजल वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। ये वैक्सीन बूस्टर डोज के तौर पर लग सकेगी। दुनिया भर में बढ़ रहे कोरोना के मामलों के बीच केंद्र सरकार ने भारत बायोटेक की नेजल वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। ये वैक्सीन बूस्टर डोज के तौर पर लग सकेगी। नेजल वैक्सीन शुरुआत में निजी अस्पतालों में मिलेगी। ये वैक्सीन नाक के जरिए स्प्रे करके दी जाती है, यानी इसमें वैक्सीन लेने वाले को टीका नहीं लगाया जाता। नेजल वैक्सीन को सरकार ने भारत के कोविड वैक्सीनेशन प्रोग्राम में आज से ही शामिल किया है। वैक्सीन की कीमत जल्द ही तय की जाएगी और इसे प्राइवेट अस्पतालों के साथ सरकारी अस्पतालों में भी उपलब्ध कराया जाएगा। इस वैक्सीन को कोविन पोर्टल पर भी लिस्टेड किया जाएगा। वर्तमान में भारत बायोटेक की कोवैक्सीन, सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड और कोवैक्स, रूसी स्पुतनिक और बायोलॉजिकल ई लिमिटेड के कोर्बेवैक्स कोविन पोर्टल में लिस्टेड है।